Hello students, welcome to Learn Plex. Today we will discuss a new topic and new class, uh, class 9th chemistry. Uh, today we will discuss first topic of class 9th chemistry. Uh, first topic आपका क्या है पहले तो देख लेते हैं matter in our surroundings, ठीक है। दूसरा है is matter around us pure, और थर्ड है atoms and molecules, and fourth is structure of atoms. Means class ninth में आपके फोर चैप्टर्स हैं केमिस्ट्री के, ठीक है। और हम लोग क्या करेंगे यहाँ बेटा वन बाय वन डिस्कशन शुरू करेंगे। तो फर्स्ट जो चैप्टर है आपका matter in our surroundings, सेकंड क्या है आपका is matter around around us pure. Means हम फर्स्ट टॉपिक लेकर के चलते हैं आज जो है इस टॉप इसमें। तो फर्स्ट टॉपिक क्या है आपका matter in our surroundings. Means उसमें हम पहला देखेंगे बेटा वन बाय वन इंट्रोडक्शन समझेंगे मैटर का, और जो हमारे surroundings में ओवरऑल क्या है मैटर है, उस मैटर का इंट्रोडक्शन देखेंगे। और इस फर्स्ट वीडियो में हम लोग PhysicalNatureOfMatter समझेंगे, ठीक है ना। हम लोग छोटे-छोटे जो है वीडियोस पे डिस्कशन करेंगे वन बाय वन, और ये फुली बेस्ड ऑन है बेटा NCERT पे, ठीक है ना। तो आपको चूंकि सभी आई थिंक competitive exams में भी और क्लास नाइन्थ के जो एक बोर्ड एग्जामिनेशन होते हैं इसके लिए NCERT बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, आप सब जानते हो। तो हम लोग छोटी-छोटी वीडियोस के उसमें समझेंगे वन बाय वन करके। तो आज के वीडियो में हम लोग बेटा basically PhysicalNatureOfMatter देखेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो जो होगा आपका उस characteristics of particle of matter होगा, और थर्ड वीडियो आपका states of matter, and fourth video can matter change its, can matter changes its state, this is state, and next is fifth and evaporation. ये जो टॉपिक्स हैं बेटा बेसिकली NCERT से लिए गए होंगे। अगर आपके पास बुक होगी तो आप देख लोगे, कंप्लीटली NCERT पे है, ठीक है बेटा। तो फर्स्ट हम अगर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका फर्स्ट हम लोग यहाँ पे आज देखेंगे matter in our surroundings. तो पहला इंट्रोडक्शन की जब बात करते हैं बेटा हम, तो इंट्रोडक्शन में देखते हैं कि मैटर होता क्या है। मीन्स अगर आप देखोगे पूरा यूनिवर्स जो है हमारा, यूनिवर्स में जितनी भी चीजें हैं वो सब किसी न किसी, मतलब किसी मैटर से, मटेरियल से बना हुआ है। मतलब हमारा यूनिवर्स जो है वो किसी मटेरियल से बना हुआ है जिसको कि साइंटिस्ट जो हैं वो मैटर नाम देते हैं, है ना। मीन्स पूरा यूनिवर्स मीन्स जितनी भी चीजें तुम्हें दिख रही हैं, हम तुम ये कुर्सी मेज, है ना, कोई भी चीज, स्टैंड, कह सकते हो जो सांस हम लेते हैं, है ना, और या कह सकते हो कि जो भोजन करते हैं, even a drop of water and अगर आपका सैंड पार्टिकल है वो भी क्या है, सब किसी एक मटेरियल से बने हैं और सब के सब क्या है, मैटर है। मीन्स जो हमारे जो जिस मटे ये जो मैटर है, है ना, या इस मतलब ये वर्ड जो है उस मटेरियल को, मतलब जिस चीज से ये हम surroundings बनी हुई है उस मटेरियल को साइंटिस्ट क्या बोलते हैं, मैटर बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे ये बात तो एक जनरल साइंटिस्ट की बात हो गई। फिर कुछ इंडियन फिलोसोफर की बात आती है, जो कि इंडियन फिलोसोफर जो है कहते हैं कि जितना भी मटेरियल है, ये ये जितने भी मटेरियल हैं हमारे surroundings में, वो सब के सब पांच चीजों से बने हैं, panch tatva से, panch tatva जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, panch tatva. Panch tatva मीन्स यहां पे उन्होंने बोला है क्षिति, जल, पावक, गगन और समीर। मीन्स उन्होंने क्या कहा है कि ये इन पांच इन पांच तत्वों से, panch tatva मतलब यहाँ पे क्या, वो पहला तो क्या है पृथ्वी, थोड़ा हिंदी वर्डिंग्स यूज करेंगे। जल मतलब आप जानते ही हो, पावक मीन्स होता है अग्नि, और अगर इसका और जनरल नेम समझना चाहें तो पवित्र करने वाला, पवित्र करने वाला, और गगन मतलब स्काई, एंड समीर मतलब कि हवा, ठीक है ना। तो समीर मतलब कि क्या हुआ यहाँ पे, हवा। तो इन चीज पांच तत्वों से मिल करके बेसिकली कोई भी मैटर का फॉर्मेशन होता है अकॉर्डिंग टू इंडियन फिलोसोफर, ठीक है। तो अब उसके बाद फिर जो अभी जो प्रेजेंट टाइम में मॉडर्न डेज में हम अगर बात करते हैं बेटा, तो जो हमारे साइंटिस्ट हैं वो मैटर को क्लासीफाई करते हैं टू कैटेगरीज में। फर्स्ट कैटेगरी जो रखते हैं हम इसमें वो है फिजिकल और दूसरी है chemical. First is physical, physical classification और सेकंड इज केमिकल, ठीक है। पहला क्या हुआ आपका physical clasification है और दूसरा आपका केमिकल क्लासिफिकेशन है। अब physical clasification में अगर हम देखते हैं बेटा, तो physical clasification में बेसिकली आपका मैटर की बात, मतलब states of matter की बात होती है यहाँ पे। यहाँ पे physical clasification में हम देखते हैं क्या आपका states of matter, ठीक है ना। States of matter मतलब first is solid and second is liquid and third is gas, ठीक है ना। अकॉर्डिंग टू state. Means अगर देखें हमारी surroundings में बेटा बेसिकली सारी चीज़ लगभग क्या, जैसे अगर सपोज that मैं यहाँ पे हूँ, खड़ा हूँ, तो सारी चीज़ लगभग solid दिख रही हैं, और liquid जो कह सकते हो कि पसीना निकल रहा है, liquid ही है, ठीक है। gas की बात करें तो जो हम ब्रीदिंग में ले रहे हैं वो क्या है आपका gas है, जो कि पंखा नहीं चल पा रहा है तो दिक्कत है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है आपका तीनों मैटर आपको देखने को मिल जाता है, तीनों स्टेट्स आपको एक तरीके से जहां भी आप बैठे हो आपको नजर आ जाएगा। तो हम लोग वन बाई वन करके देखेंगे, वन बाई वन देखते हैं हम। तो फिजिकल फर्स्ट जो आपको देखने को मिलता है PhysicalNatureOfMatter. PhysicalNatureOfMatter में बेटा आप जानते हो कि फिजिकल नेचर तो जैसे आप स्टेट के हिसाब से देखते हो solid liquid gas हो गया। अब हम यहाँ पे अगर देखें तो ये जो मैटर है वो किससे बना है, means matter is made up of particles. कोई भी जो मैटर है आप समझते हो ना, अगर हम उसको देखें तो कुछ छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलके बना होगा, ठीक है ना। इवन कह सकते हो कि इन पार्टिकल्स को आप इमेजिन नहीं कर सकते हो कि कितने छोटे हो सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम एक एक्टिविटी के थ्रू समझेंगे बेटा कि matter is made up of particles, okay. तो फर्स्ट हम क्या करते हैं बेटा, एक हम क्या करेंगे 100 एम एल का बीकर ले लेंगे, ठीक है ना। क्या ले लेंगे यहाँ पे 100 एम एल का बीकर ले लेंगे। और ये आपका यहाँ पे एक वर्ड जब आया बीकर, बीक का मतलब बेटा हमेशा होता है चोंच, ठीक है ना। तो जो कि बीकर, ये जो आपका ग्लास है इसमें एक बीक बना हुआ है, इसलिए इसको हम बीकर बोलते हैं। तो यहाँ पे हम कितने 100 एम एल का एक बीकर ले लेते हैं और इस बीकर को आधा हम कह सकते हो कि 50 एम एल तक, ठीक है ना, ये आप इसमें मार्क रहेगा, उस 50 एम एल तक हम वाटर फिलअप कर लेते हैं। क्या डाल देते हैं इसमें, हम वाटर फिल कर लेंगे और इसको एक मार्क दे देंगे, फिल, फिलअप करके 50%, अ, फिल करके इसको मार्क कर देंगे। अब इसके बाद इसमें क्या करेंगे हम एक, अ, थोड़ा सा अमाउंट में कह सकते हो कि एक चम्मच में हम कुछ साल्ट ले लेते हैं और उस साल्ट को हम इसमें डिजॉल्व कर दें। क्या है ये आपका साल्ट है या आप शुगर ले सकते हो, चीनी, ठीक है, उसको इसमें आप डिजॉल्व कर दो। अब डिजॉल्व करने के बाद मतलब इसमें कह सकते हो मिला देते हैं और मिला करके स्टर कर देंगे, ठीक है ना। मीन्स स्टर करने के बाद अब सपोज that add किया आपने और ऐड करने के बाद आपके पास कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। वहां पे पहला क्वेश्चन क्या आता है, what do you think has happened to the salt. Means आप क्या सोचते हो कि, अ, उस नमक के साथ या चीनी के साथ क्या हुआ, कहाँ गया वो चीनी। फिर दूसरा क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है वेयर डज it disappear, मतलब वो कहाँ गायब हो गया। तीसरा क्या आता है कि does the level of water change, मतलब उसको जो हमने मिलाया तो क्या इसमें इसके वाटर लेवल में कोई चेंज आया।
तो यहाँ पे क्या देखते हैं, what does you think has happened to the salt, means जो आपने साल्ट इसमें ऐड किया बेटा, तो वो क्या हुआ, वो अपने पार्टिकल्स में डिवाइड हो गया। क्योंकि वो क्या था, एक तरीके से जो चीनी या नमक था उसकी टेंडेंसी क्या थी कि वो इसके साथ इसमें डिजॉल्व हो गया, इसमें मिल गया, घुल गया, मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन कर गया, तो वो क्या हो गया, उसमें डिजॉल्व हो गया। पहली चीज तो हो गई कि वो साल्ट क्या हुआ, उसमें डिजॉल्व हो गया। दूसरी चीज कि डिजॉल्व हुआ मतलब क्या, इसके जो मॉलिक्यूल्स जो थे, वाटर के मॉलिक्यूल्स थे, उन मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस होते हैं और उन इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस में वो जाके, मतलब कह सकते हो कि जैसे ये आपका वाटर है, सपोज that ये वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, इन वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस होते हैं, और वो जो आपने डिजॉल्व किया इसमें साल्ट, वो इन्हीं इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसेस में जाके फिक्स हो जाता है। मीन्स क्या हुआ कि इसके ले-, जो वाटर का लेवल था उसमें भी कोई चेंज नहीं आएगा और आपका जो, अ, पार्टिकल आपने इसमें या साल्ट या शुगर डाला है वो उसमें डिजॉल्व हो जाएगा और वाटर लेवल में भी कोई चेंज नहीं आएगा। मीन्स जो ये आपका मैटर होता है वो कह सकते हो कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो कि कितने छोटे होते हैं, ठीक है ना। और आपका यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर है। ये फर्स्ट एक्टिविटी आप कभी भी घर में भी करके देख सकते हो, आसानी से आपका ये हो जाएगा। अब हम भाई बेटा सेकंड एक्टिविटी के थ्रू समझेंगे how small these are, मतलब ये जो पार्टिकल्स हैं मैटर के वो कितने छोटे हैं, है ना। उस सेकंड एक्टिविटी से हम देख लेते हैं how small are these particles of matter. Means अगर हम देखें कि ये जो पा-, अ, मैटर के पार्टिकल्स हैं कितने छोटे हैं, तो उसको भी एक एक्टिविटी से हम समझ सकते हैं बेटा। हम क्या करेंगे, सेकंड एक्टिविटी करेंगे, उसमें हम क्या लेंगे, एक हंड्रेड एम एल का कह सकते हो कि बीकर ले लेंगे, ठीक है, और इसको हम वाटर से फिलअप कर लेंगे, प्योर वाटर। अब इस बीकर में जो ये प्योर वाटर है आपका, इसमें हम two to three crystals of potassium permanganate क्या ऐड करेंगे इसमें हम, potassium permanganate means K, K M N O four, M N O four, K M N O four का के टू टू थ्री क्रिस्टल्स इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। अब ये जो क्रिस्टल हमने इसमें ऐड कर दिया तो इसकी वजह से क्या हुआ, ये कैसा हो गया, इसका कलर चेंज हो गया। किस कलर में आ गया बेटा, जब हमने इसमें ऐड किया टू टू थ्री क्रिस्टल्स। अब यहाँ पे क्रिस्टल्स के बाद जैसे अगर आप क्रिस्टल, अ, दिमाग में कंफ्यूजन हो रहा हो तो चीनी में जैसे आपके छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं तो वो क्या है, वो एक क्रिस्टल है। अगर एक टुकड़ा अगर ले ले, छोटा टुकड़ा, तो वो क्या है, एक क्रिस्टल मान लेते हैं उसको हम। तो उसी तरह के हम टू टू थ्री क्रिस्टल आपको आपका इसमें इस 100 एम एल वाटर में ऐड करेंगे। तो यह करेगा, क्या करेगा, ये लगभग रेड कलर। अब कई बार होता है के एम एन ओ फोर आप नहीं जानते हो तो आप जान लो के एम एन ओ फोर आपको लाल दवा भी होती है बेटा। मार्केट में जब आपकी चोट लग जाती है तो डॉक्टर आपको एक लाल दवा लगाता है, ठीक है ना, तो वो के एम एन ओ फोर ही होता है। तो यहाँ पे इसमें जब हमने ऐड किया तो इसका कलर कैसा हो जाए, हो जा रहा है बेटा, रेड कलर का हो जा रहा है, ठीक है ना। फर्दर जो है हम जब इसका, अच्छा ये आपका 100 एम एल सोल्यूशन बन गया आपका और रेड कलर का है। अब इसमें से 10 एम एल, कितना 10 एम एल किसी बीकर मतलब एक टेस्ट ट्यूब से लेकर के निकाल के हम दूसरे इसमें हमने 90 एम एल ले लिया वाटर, प्योर वाटर ले लिया, ठीक है। अब इसमें क्या करें, 10 एम एल इसका सोल्यूशन हम इसमें से निकाल करके ऐड कर दें, मीन्स ये हंड्रेड परसेंट हंड्रेड एम एल बन गया। अब इसका कलर देखते हैं बेटा, तो इसका कलर रेड हो जाता है। मीन्स अब फिर फर्दर क्या करें, इसमें हम इसमें निकाल लें 10 एम एल इसमें से और इसमें ऐड कर दें, ठीक है ना। यहाँ हमने 90 लिया था, 10 लेकर के इसको हम 100 कर लेंगे। अब इसका कलर देखते हैं तो अभी भी ये क्या है, इसका कलर जो है धीरे धीरे डल होता जा रहा है, लेकिन कह सकते हो कि बेटा इसमें कलर आ रहा है डल। मीन्स कह सकते हो कि जो आपका एक क्रिस्टल आपने जो इसमें यूज किया तो वो मतलब एक सकते कह सकते हो कि उस एक क्रिस्टल में मिलियंस ऑफ टाइनी पार्टिकल्स आपको देखने को मिलेगा। Millions of tiny particle, we can't imagine कि कितने आपके उसमें मॉलिक्यूल्स निकले। भाई चूंकि सीधी सी बात है बेटा कि 100 एम एल आपने वाटर लिया, उस मान के चलो कि कुछ अगर यहाँ पे आ, आ, दो, यहाँ पे दो तीन क्रिस्टल लिए हमने और कुछ ज़्यादा क्रिस्टल ले ले हम यहाँ पे, तो कह सकते हो कि 1000 लीटर वाटर को भी ये कलरफुल कर देगा, मतलब उसमें कुछ ना कुछ कलर आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इससे यह क्या प्रूफ हो रहा है कि जितने भी आप 10 एम एल ही ले रहे हो लेकिन दूसरे वाले के 90 एम एल को वो कलरफुल कर दे रहा है, मतलब उसमें थोड़ा थोड़ा कलर कर दे रहा है। इस तरह से आप इसको डिबेट आगे बढ़ाते जाओगे तो आसानी से आप देखने को मिलेगा कि ये कुछ ना कुछ कलर आ जाएगा और लास्ट में वो डिसअपियर होगा, लेकिन बहुत देर तक आपका क्या देखने को मिलेगा कि उसमें कलर आएगा। इट मीन्स क्लियर होता है कि यहाँ पे जो एक ये जो क्रिस्टल आ रहे हैं इसमें मिलियंस ऑफ जो है टाइनी पार्टिकल देखने को मिलता है। अब ये जो एक्टिविटी है बेटा, इसको आप डिटॉल के साथ भी कर सकते हो। जैसे अगर आप कह सकते हो कि तो आपने 100 एम एल, अ, वाटर प्योर वाटर ले लिया और उसमें आप डिटॉल ऐड कर दो और उस डिटॉल को बेटा मतलब उसमें से फिर 10 एम एल दूसरे में डाल दो प्योर वाले में, फिर उसमें से 10 एम एल, तो उसमें उसकी स्मेल आपको पूरे में देखने को मिलेगी।
ठीक है ना। जबकि क्या कर रहे हो, मतलब आप टेन, टेन एम एल ही ले रहे हो, लेकिन लास्ट तक में भी आपको थोड़ी स्मेल आपको महसूस होगी। मीन्स ये आपका डिटॉल, मतलब हम लोग दो एक्टिविटी के थ्रू ये समझते हैं। पहली एक्टिविटी में हमने क्या समझा बेटा कि पार्टिकल्स, आ, मतलब आपके कह सकते हो, आ, यहाँ पे, हाँ हमने क्या समझा कि स्मॉल पार्टिकल्स का बना होता है। फर्स्ट टॉपिक आपका हो गया, सेकंड हो गया, टू एक्टिविटी, एक्टिविटी से समझ लिया वहाँ पे। तो अब हम नेक्स्ट जो वीडियो में इसके सेकंड पार्ट की तरफ चलेंगे, ठीक है ना। अब हम लोग फाइव पार्ट्स की तरफ, फाइव पार्ट्स में ये वीडियो देखेंगे, ये पूरा का पूरा चैप्टर, होल चैप्टर हम कवर करेंगे। और लास्ट में एक वीडियो होगा आपका, ये NCERT के जितने भी क्वेश्चंस होंगे एक्सरसाइज, उस पर भी हम लोग वर्कआउट करेंगे, ठीक है बेटा। और आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप शेयर करिए और लाइक करिए, कमेंट करिए अगर जो भी क्वेश्चन और हो, और आप जो है सब्सक्राइब करिए चैनल को, और आगे वीडियो आप मिलता रहेगा।